एक glue gun एटलीस्ट अपने पास ज़रूर रखनी चाहिए। ये मेरे पास glue gun है, ये है ब्लैक कलर की और ये है फोर्टी what की। इसे मैंने लोकल बुक शॉप से परचेज किया था सिक्स मंथ पहले और अपने सारे DIY वीडियोज़ मैं इसी की हेल्प से बनाती हूँ। और इसमें इस तरह का एक मेटल का स्टैंड मिलेगा आपको और इस तरह से आगे इसे सेट करना पड़ता है। यहाँ पर दोनों साइड्स में दो होल्स बने हैं जिसमें इसको फिट करना होता है और इसका क्या काम है वो मैं भी आपको बताती हूँ। ये इस तरह से आगे पीछे हो जाता है। glue gun का इस्तेमाल करके कोई भी प्रोजेक्ट आप तैयार कर रहे हैं उस वक्त आप इस स्टैंड की हेल्प से इसको इस तरीके से रख सकते हैं। इसके लिए ये स्टैंड यूज होता है और आपने इसको किसी कार्डबोर्ड के पीस के ऊपर ही रखना है, डायरेक्ट इसे नहीं रखना है। और ये है glue gun स्टिक जिसे हमने इसके अंदर लगाना होता है। ये देखिए इसमें ऑलरेडी एक स्टिक लगाई हुई है जो कि ऊपर से फिनिश हो गई है, थोड़ी सी बची है। जब ये आगे तक पहुंच जाएगी तो हमने इस स्टिक को लगाना है, जो कि मैं आपको बाद में बताऊंगी किस तरीके से लगाना है स्टिक को। और ये इसका नोब है जो कि गर्म हो जाता है और उसके बाद ये स्टिक प्लास्टिक की बनी हुई है, ये मेल्ट होती है और ये बाहर निकलती है और उससे हम किसी भी चीज़ को पेस्ट कर सकते हैं। तो इस glue gun के साथ ये दो glue gun स्टिक आपको फ्री मिलेंगी, बाकी आपको अलग से परचेज करनी पड़ेंगी। एक स्टिक का प्राइस है टेन रुपीज़। आप इसे बल्क में परचेज करेंगे तो ये आपको सस्ती पड़ जाएंगी और किसी भी स्टेशनरी शॉप से आपको इजीली glue gun की स्टिक मिल जाएगी। और मेन हमारी glue gun की स्टिक ही है जिससे कि हम काम करते हैं। glue gun बिजली से चलने वाला आइटम है तो इसे आपने बच्चों को इस्तेमाल नहीं करने देना है, आप ही इसे इस्तेमाल करें और बच्चों से इसे दूर रखें। तो चलिए इसका प्लग हम लगा देते हैं। तो इसको इस्तेमाल करने से पहले आपको इसका प्लग लगाना होता है, स्विच ऑन कर देते हैं और उसके बाद दो से तीन मिनट के लिए इस तरीके से इसे किसी कार्डबोर्ड के पीस पर आप रख दीजिए स्टैंड के ऊपर, और जब यह आगे से गर्म हो जाएगा तो इसमें से ये ग्लू इस तरीके से निकलने लगेगा मेल्ट होकर, और आपको पता चल जाएगा कि ये तैयार है यूज करने के लिए। ये देखिए मैं इससे एक रिबन का पीस चिपका रही हूँ प्लास्टिक के साथ में। ये देखिए ये थोड़ा सा थिक है तो मैं इसलिए फिंगर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास पतला कपड़ा है तो आप किसी कार्डबोर्ड के पीस का यूज कीजिए इसको चिपकाने के लिए, डायरेक्ट फिंगर से टच मत कीजिए। और इसका आगे वाला हिस्सा है ये मेटल का बना है, बहुत ज़्यादा गर्म होता है ये, आपने बिल्कुल भी हाथ से टच नहीं करना है। और इसमें से जो ग्लू निकलता है वो भी हॉट ग्लू है, उसे भी आपने अपने हाथों पर नहीं लगने देना है, अदरवाइज़ आपकी फिंगर जल सकती हैं।
तो बहुत ही केयरफुली आपने glue gun का इस्तेमाल करना है। और मैं आपको कुछ पेस्ट करके दिखा देती हूँ। ये प्लास्टिक की चीज़ों को भी बहुत ही आसानी से पेस्ट कर सकता है, जो कि हम नॉर्मल जो फेविकॉल होता है उससे नहीं चिपका सकते हैं। ये देखिए, और बहुत कम टाइम में ये चिपका देता है चीज़ों को। ये देखिए, बहुत जल्दी ये ड्राई हो जाता है। ये देखिए, glue gun स्टिक आगे आ चुकी है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि किस तरीके से हम दूसरी स्टिक इसमें लगा सकते हैं। ये पीछे इसमें होल होता है और यहाँ से आपने स्टिक को इंसर्ट करना है इसके अंदर और इस तरीके से छोड़ दीजिए। और ये देखिए, एक सीडी भी मैं पेस्ट करके आपको दिखा रही हूँ। जो भी आप Diy करते हैं, हर तरह की चीज़ आप इससे चिपका सकते हैं। ये देखिए कितनी आसानी से ये और कितने कम टाइम में ये पेस्ट हो चुकी है। तो इसको जब भी यूज करें, फ़ैन वगैरह कम कर लें। ये एक वुडन स्टिक है, लकड़ी की बनी हुई है। लकड़ी भी बहुत ही आसानी से चिपकाई जा सकती है glue gun का इस्तेमाल करके। आप देख सकते हैं वुडन मटेरियल भी बहुत ही आसानी से चिपकाया जा सकता है glue gun का इस्तेमाल करके और बहुत कम टाइम में ये चिपक जाता है। इसी तरह से आपके पास कुछ पर्स वगैरह हैं, उनको और ज़्यादा डेकोरेट करना चाहते हैं, स्टोन्स लगाना चाहते हैं या फिर बटन्स लगाना चाहते हैं, बीड्स लगाना चाहते हैं, तो आप बहुत ही आसानी से glue gun का इस्तेमाल करके अपने पर्स को और ज़्यादा अट्रैक्टिव और सुंदर बना सकते हैं। ये देखिए, लगाते ही ये ड्राई हो जाते हैं और बिल्कुल भी आपको वेट नहीं करना पड़ता है। सबसे अच्छी खासियत glue gun की यही होती है कि बहुत जल्दी आपका काम ख़त्म होता चला जाता है। अब मैं आपको फैब्रिक के ऊपर एक लेस पेस्ट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, कपड़े के ऊपर मैंने ग्लू लगा दिया है और इसके ऊपर आप अपनी पसंद की कोई भी लेस इस तरह से पेस्ट कर सकते हैं। इसे हल्का सा प्रेस कर दीजिए ऊपर से। अगर आप स्टिच नहीं करना चाहते हैं, स्टिचिंग से बचना चाहते हैं, तो आप फैब्रिक के ऊपर इस तरह से glue gun का इस्तेमाल करके भी लेस चिपका सकते हैं, या फिर आप इस तरह से भी फैब्रिक को अगर टर्न करना चाहते हैं तो आप glue gun की हेल्प से इस तरीके से इसे मोड़ सकते हैं। और उसके बाद इसको पेस्ट करने के लिए आपने हाथ का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि ग्लू जो है बाहर आ सकता है पतले कपड़े के ऊपर से। तो यहाँ पर कार्डबोर्ड का पीस ले लीजिए और उससे इसे प्रेस कीजिए। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ में ये काम हमारा हो गया है। तो इस तरह से आप कपड़ों का कोई Diy करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप glue gun का इस्तेमाल कर सकते हैं।
इस तरीके से इसके स्टैंड को आगे करके आप इसे खड़ा कर सकते हैं और इसमें जो ट्रिगर है उसको दबा करके आप ग्लू को निकाल सकते हैं। जब आपका काम ख़त्म हो जाए तो स्विच ऑफ कर दीजिए, प्लग को बाहर निकाल दीजिए और इसे 15 से 20 मिनट के लिए जहाँ पर आपने रखा है वहीं पर इसे रखा रहने दें और जब ये अच्छी तरीके से ठंडी हो जाए तो आप इसे रख सकते हैं दूसरी जगह पर। और इस दौरान आपने ध्यान रखना है कि इसके आसपास बच्चों को ना खेलने दें, वो खेलते खेलते इसे उठा सकते हैं और आगे से ये काफ़ी देर तक गर्म रहती है तो उनका हाथ वगैरह भी जल सकता है। तो जब भी आप glue gun का इस्तेमाल करें बच्चों को दूर रखें इससे। तो इस तरह से आप कई सारे काम कर सकते हैं glue gun का इस्तेमाल करके। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। अगर आप क्राफ्ट में या फिर DIY में इंटरेस्ट रखते हैं तो आपके पास एक glue gun होना बहुत ज़रूरी है। ये आपके काम को बहुत ही आसान बना देगी और आपका काफ़ी सारा टाइम बच जाएगा। तो अगर किसी भी प्रोजेक्ट को बनाने के लिए आप फेविकॉल का यूज़ करते हैं तो एक एक पार्ट को चिपकाने में, सूखने में काफ़ी सारा टाइम आपका वेस्ट हो जाता है। तो आपको जिस प्रोजेक्ट को फेविकॉल से कंप्लीट करने में आधा घंटा लगता है वो प्रोजेक्ट आपका पाँच से छः मिनट के अंदर glue gun का इस्तेमाल करके कंप्लीट किया जा सकता है। तो बहुत ही ज़्यादा समय को बचाने वाला प्रोडक्ट है, तो आप इसे ज़रूर परचेज कीजिए। स्कूल गोइंग बच्चों के प्रोजेक्ट्स आपको कंप्लीट करने पड़ते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम उसमें लगता होगा। अगर आपके पास glue gun है तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम उसमें लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और बहुत ही जल्दी से आप उनके प्रोजेक्ट्स कंप्लीट कर सकते हैं glue gun की हेल्प से। मेटल, प्लास्टिक, वुड या फैब्रिक किसी भी तरह की चीज़ को आपको चिपकाना है तो आप उसके लिए glue gun का इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर इसके ऊपर पानी भी पड़ जाए तो पानी का भी असर इसके ऊपर नहीं होता है, जैसा कि फेविकॉल के साथ होता है कि जिस चीज़ के ऊपर पानी का इस्तेमाल करना है वहाँ पर हम फेविकॉल का यूज़ नहीं कर सकते, बट ये बाउंडेशन आपको glue gun के साथ नहीं आएगी। आप किसी भी तरह की चीज़ पर glue gun का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से ये चीज़ों को पेस्ट कर देती है और चीज़ों को पेस्ट करने के अलावा आप और भी कई सारे क्रिएटिव आइडियाज़ कर सकते हैं glue gun का इस्तेमाल करके। अगर आप छोटे मोटे DIY projects complete करते हैं कभी-कभी और बच्चों के स्कूल प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करने होते हैं तो ये वाली जो glue gun है आपके लिए अच्छी और सस्ती साबित हो सकती है, जो कि आपको आसानी से किसी भी बुक शॉप से मिल जाएगी। आप इसे परचेज कर सकते हैं। अगर आप बड़े लेवल पर DIY या फिर क्राफ्ट के प्रोजेक्ट्स बनाते हैं तो आपको हाई पावर की glue gun ही परचेज करनी चाहिए। तो दोनों के लिंक्स मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहां पर क्लिक करके इनको ऑनलाइन भी परचेज कर सकते हैं या फिर आप बुक शॉप से भी इसे परचेज कर सकते हैं। Thanks for watching.